हेलो बच्चो एग्रिहाब जेट इंस्ट्यूट राइशनेगर के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ तो सभी बच्चों को गुड इवनिंग नमस्कार चलो राव राम ओके बात करते हैं बच्चों अपनी राजस्तान की कला और संस करते की जिसके अंतरगत आज का अपनी पास लेक्चर रहने वाला है थार्ड नमबर यानि की तीन नमबर का लेक्चर रहने वाला है जिसमें अपनी पढ़ रहती बच्चों राजस्तान की तिवार बहुत शांदार दो lecture complete कर चुकी हैं जिन बचों ने अभी तक वो lecture नहीं देखी हैं तो पहले suggestion करना चाहता हूँ कि पहले आप वो lecture देखें ताकि आपको ये lecture अच्छा खासा समझ में आएगा और जो students इस channel पर नहीं हैं तो वो पहले subscribe कर लें आपको अच्छा लगता है तो like करें share करें बचो ओकी चलो तो बढ़ते हैं अपने पास हिंदूओं के त्युहार करे थी और बाकी अपने सभी त्युहार कर चुकी हैं कि कब बनाये जाता है ओकी चलो तो बात करें देखो अपने पास बचो आप कुन सा हैं अपने पास हैं यहां पर स्रावन मास किस किस यानि की स्रावन महिने के त्युहार की बात करेंगी तो स्रावन में अपने पास देखो दो पक्स थी एक क्रिशन पक्स होता है एक सूकल पक्स होता है हरमाय में यानि दो पकवाड़े होती है एक पकवाड़ा यानि की 15 दिन का रहता है तो वो अपने पास क्या था क्रिशन पक्स का होता है और फिर अपने पास सूकल पक्स का रहता है तो क्रिशन पक्स के बाद में बच्चों क्या आता है अमावशे आता है और सुकलपक्स के बाद में अंत में क्या आता है पूर्णी माती है तो यहां पर अपने पास बेखो स्रावन माहे के त्योहार की बात करते है तो स्रावन माहे के बच्चो त्योहार में अपने पास यदि बात करें तो देखो क्रिशन पक्स हो गया ये अपने पास क्या हो गया क्रिशन पक्स ये अपने पास सुकल पक्स तो स्रावन क्रिशन पक्स की बच्चो पंचमी को स्रावन क्रिशन पक्स की पंचमी को क्या बनाय जाएगा अब आपका उसर नाग पंचमी होता है कौन सा तो यान नाग पंच मी बनाय जाता है ओकी चलो यानि इसमें नाग देवता की अपने पास क्या हो गया पूजा की जातीन फिर देखो अपने पास रावान क्रिशन पक्स की बच्चो नवमी को क्या बनाय जाता है याद रखना है यह आगे अपने फेलिंदा ब्लेंक्स मी करेंगे ना तो आपको याद हो जाएगा क्या बनाए जाता है बचो नेडरी नवमी बनाए जाता है बात करें श्तरावान क्रिशन पक्स की कामिक यानि की ग्यारस को तो इसको कामदा एका दसी या कामिक का एका दसी कहते हैं ओके चलो तो इनमें सम्में से यदि देखो important की बात करें तो नागपंज मी important रहेगा नीड्री नव मी important रहेगा ओके फिर बात करें तो इसकी अमावश है स्रावन मास की अमावस क्या कहलाती है बचो हर्याली अमावस कहलाती है ओके चलो यहां मांगली अवास का मेला बरता है इस दिन डिगी कल्यारण जी का मेला बरता है ओके डेगी कलियान जे का बचो कहां? टॉंक, टॉंक में रहता है तो यह अपने बास क्रेशन पक्स का कंपलेट हो गया, ओके सर ठीक है, बात करें नेक्स्ट सुकल पक्स की तो स्रावन सुकल पक्स की बचो तीज होती है, वो क्या होती है? छोटे तीज होती है छोटे तीज हो गया फिर इसको क्या कहेंगे स्रावन तीज कहेंगे फिर इसको क्या कहेंगे स्रावन या तीज अब बात करें तो इसको क्या कहते हैं हर्याले तीज भी कहते हैं इस दिन अपने जूले जूलते हैं ना बच्चे जूले जूलते हैं तो पहां की famous है यह जेपूर की famous है तीज की श्वारी बच्चों कहां की famous ने जेपूर की famous है देखो अब यह, कब बनाया जाता है तो श्ट्रामन, शुकल पक्स की तृत्या को बनाया जाता है तो बहुत important तोहार है बचो यानि कि तोहारों का यदी देख जाए तो तो तोहारों का आगमन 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 बचो क्या माना जयता है श्रामण तीज मानी जाती आगमन यानि कि तुहार कब से आनी प्रारम हो जाती है तो स्रावन माहे की सुकलपक्स से यूँ मना जाता है कि तुहार का आवागमन हो जाता है और ले डूबी गणगोर ले डूबी गणगोर यानि कि गणगोर अंत रहता है तुहारों का तो गणगोर कब बना जाता है बच स्रावनमास की पूर्णिमा को बना जाता है नारियल पूर्णिमा कहती है तो यू सोचो कि रक्षा बंदन के दिन आप से क्या बजार से नारियल मंगवाया गया था तो आप याद हो जाएगा कि रक्षा बंदन कब बना जाएगी स्रावनमास की पूर्णिमा को बना जाती है इस दिन क्या मंगवाया गया था बजार से? याद करने के लिए बता रहा हूँ, नारियल मंगवाया गया था. चलो, इसे सत्य पुर्णिमा कहती है, सब्त रिशीव है मानने का पूजन होता है इस दिन, गायतरी जेनती रहती है और संस्कृत दिवस रहता है. ओकी, चलो, तो हो जाएगा याद इस पुर्णिमा को क्या क्या होता है. बात करें, नेक्स्ट अपने पास बचो, चलो, अब देखते हैं, कि कितना आपको याद रहा, कितना आपको याद रहा. तो यहाँ पर देखो अपने पास क्या है, अब आपको होंगे, सर यह देखो, स्रावन क्रिशन पक्स की क्या है, पंचमी है, स्रावन क्रिशन पक्स की पंचमी है, तो यह अपने पास क्या हो गया, नाग पंचमी हो गया, क्या हो गया, बचो, नाग पंचमी हो गया, स्रावन क्रिशन पक्स की पंचमी फिर बात करें बच्चों नवमी को क्या बनाए जाएगा तो ये अपने पास केसी रहती है नीडरी नवमी इस दिन किसकी यानि कि नेवले की पूझा की जाती है यहां इस दिन बच्चों नाग की पूझा की जाती है ओके चाला अमावशया देखो स्रावन क्रिशन पक्स की अमावशया केसी थी अब आपको उसर ये हर्याली अमावशया थी केसी थी बचो हर्याली अमावशया थी हर्याली अमावशया थी तो हो जाएगा याद हाँ सर हो गया याद यानि कि स्रावन क्रिशन पक्स की पंचमी नागबंच मी, स्रावन क्रिश्ण पक्स की नवमी, नेडरी नवमी, स्रावन मास की क्या रहेगी अमावश्या, अब आप काओ इसर क्रिश्ण अमावश्या, तो बच्चो क्या होती है, अमावश्या क्रिश्ण ही होती है, ठीक है, अमावश्या कभी चारने नहीं होती है, यह मिला लगता है डिगी कलियान जी का मिला लगता है बचो जादा तर कहां ये कहां लगता है टॉंक में होता है अब देखो स्रावन शूकल पक्स की क्या क्या बनाए जाते हैं तो वेरी वेरी इंपोर्टेंट होता है बचो स्रावन शूकल पक्स का तीज क्या था छोटी तीज छोटी तीज या इसको क्या कहते थी और यहाँ देखो तो यह अपने पास क्या था अब आप कामिसर इस दिन क्या था बचो इस दिन से त्योहारों का क्या आवागमन माला जाता हे त्योहारों का आवागमन माना जाता है आगमन माना जाता है ओके चलो पूर्णिमा क्या रहेगा सर इस दिन पूर्णिमा थी तो क्या बनाया जाता है ये पूर्णिमा कैसे थी नारियल मंगवाया गया था ना बजार सी तो ये अपने पास क्या है नारियल पूर्णिमा होती है चलो इस दिन मनाया क्या जाता है बचो रक्षा बंदन मनाया जाता है क्या मनाया जाता है रक्षा बंदन बनाया जाता है हो जाएगा याद ओके सर चलो इस दिन दिवस कोंच आए तो संस्कृत दिवस है तो ये अपने पास देखो इस परकार आपको याद हो गया कि स्रावन सूकल पक्स का ठीज क्या चोटी ठीज, स्रावन अने पीज, इस दिन से त्युहारों का क्या मना जाता है? बचो, आगमन बना जाता है, पुरिनिमा, नारियल पुरिनिमा हो गया, रक्षा बन्दन कब बनाया जता है स्रावण का क्या होता है या स्रावण माहे की पुर्णिमा को बनाया जता है और यहां देखो संस्कृत देवस मनाया जता है चलो, अब अपने पास बाज करते है छोटी टीजिये अपने पास IMPORTन नट कहां रहता है तो त्योहारों का क्या है बचो आगमन माना जाता है छोटी तीज को या स्रावनी तीज को चलो अब आपको बड़ी तीज तो बादरपद की तीज रहती है ठीक है ना बड़ी तीज बादरपद सुकल तेटेग रहती है ओके यहां इस दिन देखो अपने पास जैपूर में तीज तीज माता की स्वारी निकाली जाती है तो कहां कि फैमस है बचो जैपूर की है चालो इसके लिए कौन सा फैमस कथन रहता है तीज त्युहार बावडी ले डूबी गणगोर यानि कि तीज से त्युहारों का आगमन माना जाता है और ले डूबी गणगोर गणगोर बचो कब बनाई जाती है गणगोर अब आपको देखो पता होना चाहिए चेतर सुकल तृतिया को बनाई जाती है ठीकै ना वेसे गणगोर अपने पास चेतर शुकल पंचमी था नाथ द्वारा राज समन की थी ओके चालो अब यहां देखो इस दिन विवाईत इस्त्रियों को सिंजारा बेजा जाता है और वेसे बचो सिंजारा कब बेजा जाता है देखो सिंजारा सिंजारा कब बेजा जाता है लड़कों के लिए की बात करें तो चेतर सुकल दुवित्या को चेतर सुकल दुवित्या को सिंजारा बेजा जाता है यानि गणगोर से एक दिन पहले बेजा जाता है अब अपने पास देखो रक्षा बंदन तो रक्षा बंदन मनाया जाता है कब बनाया जाता है स्रावन स्रावन माहे की पूर्णिमा स्रावन माहे पूर्णिमा को बनाया जाता है हो जाएगा याद आप पढ़ाओ और याद ना हो ऐसा हो सकता है क्या नहीं बचो ब्रामनों का ये क्या माना जाता है त्योहार माना जाता है और नारियल पूर्णिमा भी कहते हैं तो यानि कि इस पूर्णिमा को क्या कहते हैं नारियल पूर्णिमा कहते हैं ओके नारियल पूर्णिमा कहते हैं ठीक हो जाएगा याद ओके सर यहां देखो पिपल पूर्णिमा अपने पड़ चुके थे प्रिवियस लेक्टर में तो जेष्ट पुर्णिमा थी जेष्ट पुर्णिमा थी ओकी चेतर पुर्णिमा क्या थी बचो बालाजी जेनती था चेतर वेशाक जेष्ट आसाड आसाड पुर्णिमा को क्या था गुरू पुर्णिमा था हो गया या तो कि सर चलो अब देखते हैं बच्चों नेक्ष्ट अपने पास तो यहां पर बादर पदमा है कौन सा है बादर पदमा है पड़ती है तो यहां पर देखो अपने पास फिर देखें यहां से चलो तो यह बादर पदमा है हो गया हां सर हो गया इसका बच्चों यह अपने पास क्या हो गया Christian Paks हो गया ये अपने पास क्या हो गया शुकल Paks हो गया तो पहले Christian Paks के देख लिते हैं कि Christian यानि कि बदी पख्वाड़ी में क्या आएगा तो Ties तो Christian Paks का very very important हो गया बादरपद Christian Paks की बच्चो Ties को क्या बढ़ी Ties अभी अपने बना कराए थे छोटी तीज छोटी तीज छोटी तीज क्या था बचो शुकल पक्स था तो ये अपने पास क्या रहेगा शुकल से आगे क्या आएगा क्रिशन पक्स तो ये अपने पास क्रिशन पक्स हो गया चोटी तीज से ये बड़ी तीज हो जाएगी ये अपने पास किस माहे के थी ये स्रावन माहे के थी ये अपने पास किस माहे के हो जाएगा ये अपने पास बादर पद माहे का हो जाएगा तो ये अपने पास बड़ा माहे बलेक हो गया तो यहाँ पर बड़ी तीज, सातूरी तीज, कजली तीज, कहां किये बचो बूंदी किये तो बूंदी तीज भी कह सकते हैं फिर इस वक्स का छट छट देखा जाए तो बचो हल सस्ट में कहते हैं हल सस्ट में इस दिन हल की पूजा की जाती है सब्तमिं के बात करें तो बचो बड़ी सब्तमिं होती है बात करें आश्टमिं का वेरी वेरी इंपोर्टेंट है तो देखो क्रिशन रादा की जोड़ी थी क्रिशन देखो क्रिशन रादा की जोड़ी थी क्रिशन रादा की जोड़ी होती नाम जब क्रिशन लेते हैं तो रादा लिया जाता है तो यहां देखो अपने पास क्रिशन क्रिशन क्या था बचो अंधेर पंग था बदी यह बदी को बनाए जाएगा यह रादा अपने पास सूधी को बनाए जाएगा सुधी यानी सूकल पक्सकी बनाई जाएगी ये बचो अब देखो दोनों की अश्टमी है ये भी अश्टमी को बनाई जाएगा ये भी अश्टमी को बनाई जाएगी तो यहाँ पर देखो बादरपद क्रिशन पक्सकी आठ्थम को बादरपद क्रिशन पक्स की अश्टमी को क्या सिरी क्रिशन जनम अश्टमी बना जाती है वहीं देखा जाए तो बच्चो अश्टमी तो यहां पर रादा अश्टमी बना जाती है ओकी हो गया याद हाँ सर क्रिशन रादा क्रिशन रादा अश्टमी बनाए गई है चल फिर बचो दसमी नौमी को गोगा नौमी वेरी वेरी इंपोर्टेंट है जै गोगा नौमी बादरपाद क्रिशन पक्स का नौमी गोगा नौमी ओकी मेला कहां बड़ता है बचो दद्रेवा चूरू में भी बरता है गोगा मेंडी हन्मान गड़ में भी बरता है गोगा जी की ओल्डी कहाँ इस्तित्य सांचोर में भी है ओके सर चलो यानि कि इसके बाद में अपने पास बचो क्या पड़ेंगे? मेले पड़ेंगे तो दस में को मेवाड में गोरी पूजन की जती है बारस को बचो बच बारस कहते हैं बच बारस कहते हैं वेदिक दनू दवादसी दवादसी हो गया अपने पास बारस हो गया और अमावशे को क्या कहते हैं बचो सत्या अमावश कहते हैं क्या कहते हैं सत्या अमावश कहते हैं ओके सर अब यहां से देखो अपने पास next important क्या हुआ यहां पर दुवित्या तो दुवित्या को बचो राम देव जी का मेला शुरू होता है क्या होता है राम देव जी का मेला शुरू होता है बादर पद सुकल दुवित्या को very very important सुकल दुवित्या से लेकर बचो यह कब त तक चलता है यह मेला. बात करें तरित्या को, तो हर ताली का तीज, हर ताली का तीज, तो देखो अपने पास देखो, यहाँ से आपको यादगरवा रहा हूं. आख्ःतिर्तिया तो वेसराक सूकल तिरतिया था. उसके बाद में बात करें छोटी तीज, छोटी तीज आपका स्रामन सुकल पक्स का क्या था तीज था फिर आपके पास आया बड़ी तीज बड़ी तीज कब हुआ बचो बादरपद क्रिशन पक्स की तीज को बड़ी तीज हो गया अब आगे आपने पास हर ताली का तीज तो ये बादरपद सुकल पक्स का तीज होगा हर ताली का तीज तो इस परकार आप compare करके पढ़ें ताकि आपका main exam में कोई question गलत ना हो पाई बात करती हैं चतूर्थी को तो गणेश चतूर्थी चुंगी तिर्थ मेला पांडू पोल मिला तो बचो पांडू पोल मेला कहां लगता हैं अलवर में लगता है तो इस परकार आपको याद रखे वेरी इंपोर्टेंट है गणेश चतूर्थी गणेश चतूर्थी को क्या कहते हैं बचो एकण्ये नाम चत्रा चोथ पंचमी तो रिषी पंचमी होती है देखो बसंत पंचमी कब बनाई जाएगी माग सुकलपक्स की पंचमी को बसंत पंचमी यहाँ पर अपने पास रिशी पंचमी बादरपद सुकलपक्स को पंचमी रिशी पंचमी यदि दिया जाए रंग पंचमी तो बचो क्या होगा चेतर सुकलपक्स की बंचमी को बनाया जाता है अब देखो अश्टमी में बरत हरी का मिला बरत हरी का मिला बचो का बरता है तो बरत हरी का मिला कहां लगता है बचो? अलवर में लगता है अलवर में लगता है बरत हरी का मिला कहां लगता है? और ये कब लगता है बादरपाद क्रिशन सोरी सुकलपक्स की अश्टमी को लगता है ददिची जेनती हो गया ददिची हो गया चलो नौमी को वीर फताजी का मेला बचो कहां बढ़ता है सांथू जालोर में बढ़ता है कहां बढ़ता है बादरपद सूपकल दस में हो गया खेजरली का मेला आयोजित किया जाता है बचो खेजरली का मेला कहां लगता है जोदपुर में लगता है कहां लगता है जोदपुर में लगता है तेजा जी का मेला बचो कहां बढ़ता है ब्यावर अजमेर में बढ़ता है डाली बाई के समागी हो गया डाली बाई बचो क्या थी? राम देव जी की द्रम बेहन थी ओके चलो एका दसी तो इस दिन क्या हुआ था बचो राम देव जी का मेला समापत हो जाता है राम देव जी का मेला श्टार्ट हुआ था बादरपद सुकल द्वीत्यासी फिर अपने पास देखो जल जूलनी एका दसी बचो बादरपद सुकल एका दसी चार भुजा मेला बचो यहाँ पर देखो स्वाई मादूपूर में लगना चाहिए रेवडी ग्यार्स हो गया वि इपोर्टेंट माय रहेगा उमीद कर रहा हूं कि आपको समझी में आया है बात करते हैं नेक्स्ट अपने पास देखो अपने पास बादरपद क्रिशन पक्स की तरत्या सर क्रिशन पक्स की तरत्या को क्या कहते हैं बचो बड़ी तीज कहते हैं बड़ी तीज कहते हैं बड तोड़ी तीज कहां बनाई जाती है बचो कहां बनाई जाती है बुंदी में बनाई जाती है बुंदी में बनाई जाती है तो ये इसको क्या कहेंगी बुंदी तीज भी कह सकते हैं क्या कह सकते हैं बचो बुंदी तीज भी कह सकते हैं ओकी चलो फिर बात करते हैं बचो अश् सेरी क्रिशन जनमाश्टमी हो गया ओकी यानि कि बादरपद क्रिशन आश्टमी को क्या सेरी क्रिशन जनमाश्टमी हो गया नवमी को सर नवमे को तो आपने बताय था गोगा जी का तो बचो क्या हुआ गोगा नवमी हुआ क्या हुआ बचो गोगा नवमी हुआ याद हुआ क गोगा जी का मेला काम भरेगा बचो हनुमानगड में भी लगता है दद्रेवा चूरो में भी लगता है ओके तो ध्यार रखना होगा बारस बारस क्या होगा बचो बारस से याद रखोंगे बच बारस बच बारस बादरपद क्रिशन पक्स की बारस क्या हो गया बच बारस या देनू दुआ दसी देनू दुआ दसी भी कह सकती है चलो अमावश्या बचो तो यहाँ पर बादरपद क्रिशन पक्स की अमावश्या को क्या कहते है तो स्रावन वाली क्या थी हर यालिय मावस थी तो ये मावस अपने पास क्या थी ये अपने पास सत्या मावस हो जाएगा क्या हो जाएगा बचो अभी पढ़ा न देखो कौन से मावस है सत्या मावस हो गया ये यहां देखो ये यहां हो गया ना सत्या मावस तो इस पर कार सत्या मावस याद रख लो कई गल्ती ना हो जाए बस देख लेना मावस से आओ ठीक है तो यह अपने पास क्रिश्ण पक्स की important important त्युहर होगी अब अपने पास बात करते हैं बादर पास सुकल पक्स का दुईत्य को बादर पास सुकल पक्स की दुईत्य को सर क्या बनाया जाता था अभी आपने बते तो राम देव जी का मिला राम देव जी का मिला सुरू होता है बच्चो क्या होता है सुरू होता है कब से बादर पास सुकल की सुकल की क्या बच्चो दूज से लेकर ये ग्यारस तक चलता है दूज से लेकर ये ग्यारस तक चलता है उसके बाद में बात करें बचो चतूर्थी चतूर्थी कौन से होगी गनेश चतूर्थी होगा गनेश चतूर्थी होता है गनेश चतूर्थी को सर अन्य नाम क्या कहते है चत्रा चोथ कहते है बचो अन्य नाम क्य पंचमी है रिसी पंचमी है कुंच ये रिसी पंचमी है तो बच्चो अपने पास अभी पढ़ कर आए थे ना आज नाग पंचमी नाग पंचमी कब बनाई जाती थी नाग पंचमी सर स्रावन स्रावन क्रिशन पक्स की क्या बच्चो पंचमी को बनाई जाती थी ओकी नाग प पंचमी को क्या कहा जाता है तो बचो बसंत पंचमी कहते हैं ओके सर नेक्स्ट अपने पास क्या हो गया बचो दसमी तो ये अपने पास किसी हो गई तेजा दसमी हो गया तेजा दसमी हो गया तेजा दसमी हो गया बादरपद सुकल दसमी का लगता है और क्या लगता है सर इस यह दिन खेजडली मिला लगता है, खेजडली मिला बरता है, कहां बरता है सीर, यह बचो जोद पूर में यह बरता है, जो दपूर में बरता है, ओके सार, चलो एका दसी की बात करें, यहाँ पर, तो ये अपने पास कौन सी थी देव जूलनी एका दसी था ओकी हाँ सर बात करें अपने पास चतूर दसी का तो अनन्त चतूर दसी अनन्त चतूर दसी तो ये इस परकार अपने पास क्या होगे बचो बातर पद महा है के मेन मेन तिमार होगे अब देखो अपने बास नेक्स्ट कजली तीज का मेला में लगता है बचो कजली तीज का मेला बचो यानि कजली तीज सातूरी तीज तु कहां लगता है बुंदी में लगता है बादरपद क्रिशन पक्स की तृत्या को चलो बादरपद की सुकल पक्स की तृत्या रहेगा यदि दिया जाए सुकल पक्स का तो क्या रहता है हर तालिकाती हो जाती है बादरपद क्रिशन जनम अश्टमी के दिन जामबो जी का जनम हुआ था और इसी दिन नरहड के पीर का उर्स बढ़ता है अब आपको उसर नरहड के पीर का उर्स कहां बढ़ता है तो नरहड जुझनू में बढ़ता है तो इस परकार आपको याद रखना होता है गणिश चतूर्थी को क्या कहते है बचो गणिश चतूर्थी को सर कहते है चत्रा चोट क्या कहते है चत्रा चोट कहते है सेखावाटी में इस दिन लड़कों के सिंजारे बेजे जाती है सेखावाटी में इस दिन लड़कों के सिंजारा बेजा जाता है चलो बात करें रिशी पंच में सर बादरपद सुकल पंच में होता है बचो ये क्या होती है बादरपद सुकल पंच में होती है इस दिन महेश्वरी समाज में राखी मनाई जाती है तो सर अन्य समाज में राखी कब बनाई जाती है तो अन्य में अभी आपको बताया था बचो स्रावन पूर्णिमा को क्या बनाई जाता है बचो रक्षा बंदन बनाई जाता है रक्षा बंदन कब बनाई जाता है स्रावन पूर्णिमा को सर इसी दिन आपने कहा था बजार से तो इसको क्या कहते हैं? पूरिमा के बाद में क्या आएगी? नेक्स्ट सब्सक्राइगा, तो वहां तक यह 15 दिनों तक चलता है चलो स्रादपक्स में क्या होता है यानि कि बचो जो अपने बुजरग लोग होती है वो स्वरक सिधार चुकी है तो उनके पूर्यतिति के रूब में इन दिनों इन दिनों में क्या उनके पूर्यतिति होती है तो उन दिनों में क्या ब्रामनों को बोजन करवाया जाता है ठीक है तो यह अपने पास एक संस्कार भी रहता है यह अपने पास संस्कार भी रहता है और इस संस्कार को क्या कहते है नाम बचो कनागत कनागत संस्कार भी कहते है तो इस चीज़ को थोड़ा सा दिया रखना इन दीडिवारो पर तो जिसे संजिया कहते हैं ऊकि अब अपने पास बचो यदे बात करें आपने पास तो यहां पर क्रिशन पक्स हो गया यह अपने पास सुलकल पक्स हो गया यहां पर आसोज माय की क्रिशन एकम को क्या क्याती है बचो शमा बनी शमा बनी नाउमी को बात करें तो मातर नाउमी हो जाता है और वेरी इंपोर्टेंट आपको याद रखने है कि आसोज कि अमावशे को क्या लगता है बचो जांबो जी का मेला बरता है कहां बरता है मुकाम मुकाम और ये कहां इस्तिते बचो बीका नेर कहां इस्तिते बीका नेर में चलो फिर अपने पास very very important question बन जाता है नवरात्रा तो ये आसोज सुकल एकम होता है वो नवरात्रा होता है कौन सा होता है ये सर्द नवरात्रा होता है यानि एकम से लेकर नव्मियों तक चलता है ये बात करें आसीवन सुकल सब्तमी का तो जस्नाजी का मिला लगता है जसनाजी का मेला लगता है, कहां लगता है बचो, कत्रिया सर, कत्रिया सर बीका नेर, कत्रिया सर कहां हो गया, बीका नेर हो गया, और ये अंतराश्ट्रिय क्या रहता है, ये इंटरनेशनल, यानि कि अंतराश्ट्रिय अगनी नरत्य के लिए फेमस है, अगनी नरत्य के लिए famous मेला रहता है बात करें आसोज सुकलपक्स की अश्टमी को बचो क्या दुर्गा अश्टमी क्या होता है दुर्गा अश्टमी होती है ठीक है पहले अपने पास बादरपद क्रिशन पक्स की अश्टमी सिरी क्रिशन जेनवा अश्टमी सुकल्पक्स का इष्ट में क्या था रादाश्ट में था बाह narcissist के बाद मिए आसोज आ गया आसीवन आ गया तो इसकी इष्ट मीडिूर्ग इष्ट मी करेंगे क्या दसहरा दसहरा कब बनाया जाता है बचो तो ये अपने पास आसिवन सुकलपक्स का दस्यों को बनाया जाता है बात करते हैं पूरणीमा को तो शर्द पूरणीमा शर्द या इसको क्या कहते हैं बचो रास पूरणीमा रास पूरणीमा कहते हैं ओकी और कार्थिक सनान प्रारम हो जाता है इस दिन से कार्थिक सनान प्रारम हो जाता है चलो आसोज सुकलपक्स का बचो एकम को क्या बनाती है शमावणी मनाती है क्या शमावणी ओके सर बात करती है अश्टमी को तो यहाँ पर सुकलपक्स की अश्टमी को क्या बनाया जाता था तो यहां भी आपको बताया देखो अश्ट मी को सुकल पक्स की अश्ट मी को बचो यहां नहीं दिया है न मातर नो मी दे दिया चलो तो यहां पर आशो सुकल पक्स की अश्ट मी को देखना पड़ेगा चलो बात करते हैं बच्चो दसमी को सोरी यहां पर देखो अपने पास गलती हो गया यहां सुकल पक्स चल रहा है यह क्रिशन पक्स था क्रिशन पक्स का एकम था बच्चो वो क्या था शमावनी था शमावनी था नवमी थी वो आपके पास मात्र नवमी थी मात्र नवमी थी और अमावश्य था बच्चों वो अपने पास था जामबो जी का मेला लगता था यहां सुकलपक्स का एकम पुछाएं तो यहां देखो अपने पास very important क्या होगा नवरात्रा प्रारम होगा नवरात्रा प्रारम होता है और कौन सा होता है बच्चों? सर्दिय होता है शर्द नवरात्रा होता है दूसरा कुन सा होता है तो बसंत नवरात्रा होता है बसंत नवरात्रा का प्रारम बचो कहां से होता है चेतर सुकल पक्स की एकम से होता है और यह कुन सा नवरात्र है बसंत नवरात्रा होता है चलो यहां से आसो अब देखो यहां पर आसो सूकल्पक्स की ऐष्टमी को क्या बनाए ज़ता है बच्यों यहां पर क्रिशन का था, पहले फिरादा का था और यह अपने पास क्या था दुर्गा आश्टमी था बात करें अपने पास दसमी का तो वेरी वेरी इंपोर्टेंट क्या था वीजे दसमी था वीजे दसमी सर वीजे दसमी को क्या कहते है दसहरा क्याते है तो इंपोर्टेंट द्या रखना होगा बचो कि दसहरा कब आयोजित किया जाता है आज सोज सुकलपक्स की दसमी को वाय उजित किया जाता है चलो पूर्णिमा को तो यहां पर देखो इस पूर्णिमा को क्या कहते हैं सर्द पूर्णिमा कहते है क्यों सर्द नवरात्र है तो देखो सर्द पूर्णिमा याद हो जाएगा इसी को क्या कहते हैं बचो शुकल एकम एक तो ये होता है अपने पास जो रहता है कौन सा बसंत का ठीक है और एक अभी अपने पास आसिवन सुकल आसिवन सुकल एकम से तो ये रहता है सर्द नवरात्रा कौन सा सर्द नवरात्रा चलो दसेरा इस दिन भगवान राम ने रावन का वद कर बुराई पर विजय प्रप्त की थी दसेरा कब आशोज सुकल दस्मी को बात करें राजस्तान में बचो राजस्तान में कोटा था बारत में कहां कहें मेशूर में सूर का इस्तित है बचो करनाटक करनाटक सहर में दसेरे की दिन सबसे बड़ा मेला बरता है बात करें दसेरे की दिन बचो समी या यूं कहें बचो खेजडी खेजडी वरक्स की पुजा की जाती है वह लेल टांस लेल टांस नामक पक्सी के दसन सुब मने जाते हैं और मुगल समराद जहांगीर दसेरा देखने का शोकीन था अब बच्छो अपने पास कार्थिक माहे के होगी तो कार्थिक माहे मैं अपने पास बात करें नेक्ष्ट देखो तो यहां पर कार्थिक का क्रिशन बक्स सूब कलपक्स क्रिशन बक्स सूब कलपक्स हो गया यहां चतूर्थि को करवा चोथ हो गया अश्टिमी को अहुई अश्टिमी हो गया त्रियो दसी को दंतेरस हो गया यानि दंतेरस दिपावली कब नहीं जाती है कार्थिक मास क्यों माउश कुमना जती है very very important होगी ठीक है ठीक है चतुर्डसी छोटी दिपावली या रूप चतुर्डसी कहलाएगा रूप चतुर्सी बचुक्यों कहती है क्योंकि इस दिन गरों की सपाई हो जाती है ये स्वस्तावे संद्रिय के परतीक रहती है, इसलिए रूप चत्वर्दसी कहते हैं, त्रियोदसी यानि दंतेरस हो गया, इस दिन बरतन खरीदना सूब मना जाता है, ओके सर, अहोई अश्टमी, अहोई अश्टमी हो गया, चलो, बात करें सूकलपक्स का, तो यहां पर कार् मस रहता है, नास द्वारा राज समंद का रहता है, राज समंद का रहता है, कब बचो कार्टिक सुकलेकम को, दुवित्या को क्या बनाए जाता है, बेया दूज यम दुवित्या, यम दुवित्या, यानि कि यम की भी, की भी पुजा की जाती है, ओके, चलो, पंचमी, सुकलपक्स की पंच मी बात करें अपने पास रिशी पंच मी अभी पढ़ कराय थे बादर पद सुकलपक्स की पंच मी चलो अश्ट मी मी अश्ट मी मी बचो गोपाश्ट मी सूर्य अश्ट मी वरत हो गया नवमी मी आवला नवमी अक्षे नवमी हो गया बात करते हैं एका दसी तो कार्तिक सुकलपक्स की एका दसनी को क्या कहते हैं बचो देव उठनी एका दसी आपको कल बते है था न देव सेनी देव सेनी एका दसी कब थी तो देव सेनी यानि आसाड आसाड के सुकल पक्स का क्या था बचो ग्यारस को थी तो वो क्या थी वो बचो हरी परबोधनी थी ये परबोधनी ग्यारस कहलाती है यहां तुलसी विया तुलसी पूजन हो गया पुर्णिमा तो पुर्णिमा में बचो अपने पास कार्तिक सनान पुर्णिमा कुलाइत मेला पुसकर ये वेरी दोनों important हो गया गुरुनानक जेंती यानि इस दिन गुरुनानक जी का जनम हुआ था चंदर भागा मेला बचो कार्तिक पुर्णिमा कोई लगता है ये क्या रहता है बचो पसू मेला रहता है पसू मेला रहता है जो जालावाड में लगता है चल बात करें next तो क्रिशन पक्स की बचो चतूर्थी कार्तिक तो यहां पर अपने पास तो ये अपने पास क्या है बचो करवा चोथ है करवा चोथ कहीं घनेश चतूर्थी मत कर देना अमावश्य का क्या था बच्चो यहां पार कार्थिक क्रिश्ण पक्स कि अमावश्य को क्या बनाया जाता है बच्चो क्या बनाया जाती है दिपावली बनाया जाती है अभी आने वाली है ना हाँ सर आने वाली है तो कहीं है समत हो कि सर आ एक बार टीचर ने क्या पूछा कि बच्चो दिपावली कब बनाई जाती है तो एक स्टूडेंट ने क्या जवाव दिया कि सर मैं तो ना ने रहे गेड़ो तो वीशो काम कोन करनों आपका पता होना चाहिए कि यहाँ पर अपने पास कि दिपावली किस माहे में आती है कहीं सावी मत कह दें किसार अक्टूबर में या नुमंबर में आएगी तो बच्चो कार्तिक यह है यह अपने पास बारत्य महीने है इनके इसाब से फिक्स रहता है तो इन्हीं पर डिपेंड होती है तो कार्तिक माउश्य को दिपावली बनाई जाती है चलो अब अपने पास सुकलपक सेकम कुक का उन्सा तो यहाँ पर अपने पास अनकूट महुच सो बनाई जाता है अनकूट महोसव बनाई जाता है कहां का फेमस है बचो नाथ द्वारा राजसमन्द का कहां का है नाथ द्वारा राजसमन्द का फेमस है दूज को यहां पर कौन सी बेया दूज बेया दूज बनाई जाती है या अपने पास क्या यम दुवित्या बनाए जाता है यम दुवित्या ठीक है उसके बाद में बात करें तो नौमी में अपने पास नौमी में तो सुकल पक्स की यहां पर कौन सी अक्षे नौमी या आमला नौमी बनाए जाता है ओकी चलो बात करें एका दसी में सुकल पक्स की कार्थिक सुकल एका पक्स तो दसी को यहां इस दिन देवता क्या उड़ जाती है तो देव उठनी ज्यारस देव उठनी ज्यारस जिसको क्या क्याती है परबोदीनी ज्यारस परबोदीनी ज्यारस मनाई जाती है ओके सर, वेरी इपोर्टेंट है बचो, चलो पुर्णिमा को, कार्थिक मास के पुर्णिमा को, क्या बचो, यहां पर, पुषकर मेला आयोजित किया ज़ता है, पुषकर मेला कहां बढ़ता है, सर अजमेर में बढ़ता है, कहां बढ़ता है बचो, अजमेर में बढ़ता है, तीपदान का बहुत महतब होता है तीपदान का महतब होता है चलो तो उमीद करें कि बचो आज का लेक्टर यहीं संपन करें बाकी के अपने जितने भी त्युहार हैं यानि कि आगे मारक सीर्स, पोस, माग और सुकलपक्स की हैं तो उनका नेक्स्ट लेक्टर बनाएंगे जो आपको यूट्यूब पर यानि स्टार्ट में आपको बताया था वो कंटेक्ट नमबर दे रखी हैं तो आप कॉल कर सकते हैं चलो आज के लिए इतना हैं काफी हैं उमीद कराओं कि यह लेक्टर आपको काफी अच्छा लगा होगा और आपका अच्छा रिस्पोंस आ र